व्हाट्सअप गाइस, आज मैं एक्सप्लेन करूंगा आइलैंड इस ड्रामा को। स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि एक समय था जब हर तरह के जीव एक साथ रहा करते थे, पर ये हमेशा नहीं रह पाया और झगड़े शुरू हो गए। इस झगड़े में भगवान के 46 बच्चों के ब्लड को सील कर दिया गया था। फिर हमें सीन दिखाया जाता है, एक कपल अपने फोटो शूट करने के लिए आइलैंड पर आते हैं। फोटोग्राफर उन्हें बताता है कि कहा जाता है कि मॉन्स्टर को हिल्स गेट से आने से रोकने के लिए भगवान ने अपने 46 बच्चों के स्टैचू बना दिए और उसे ब्लॉक कर दिया। तीनों बात करते करते जंगल के बहुत अंदर तक चले जाते हैं और फिर दो स्टैचू के पास रुक जाते हैं। फोटोग्राफर थोड़ी दूर कैमरा सेटअप कर रहा होता है और कपल्स स्टैचू के पास होते हैं। तभी स्टैचू पर क्रैक्स आना शुरू हो जाते हैं और स्टैचू ज़मीन में चले जाते हैं, पर फोटोग्राफर को कुछ पता नहीं चल रहा था। तभी ज़मीन से ब्लैक स्मोक निकलता है और दोनों कपल के गले में चला जाता है। गले में स्मोक जाने के बाद फीमेल पर्सन जब खांसती है तो उनके गले में से एक अजीब सा कीड़ा बाहर आता है। इधर फोटोग्राफर नोटिस करता है कि दोनों कहीं नज़र नहीं आ रहे हैं। जब वो पीछे मुड़कर देखता है तो उसे मेल कपल नज़र आता है। वो देखता है कि उसके शरीर में से कुछ कांटे जैसी चीज़ें बाहर आ रही है। इतने में ही वो मेल कपल फोटोग्राफर पर हमला करता है और उसे मारने की कोशिश करने लगता है। तभी पीछे से एक तलवार उसके सर में घुस जाती है और यहाँ हमें देखने को मिलता है योंग, जो कि हमारा फर्स्ट लीड कैरेक्टर होता है। दूसरी तरफ हमें एक चर्च का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एक फादर पेंटिंग को देखकर परेशान होते हैं और जॉन को बुलाने को भेजते हैं। जॉन हमारा सेकंड मेन लीड होता है। हम देखते हैं कि जॉन हेडफोन्स लगाकर एक लड़की के शरीर से इविल सोल को बाहर निकाल रहा होता है। हमारा second main lead John father से मिलने जाता है। फादर उसे पेंटिंग दिखाते हैं जिसमें से खून निकल रहा था। जॉन फादर से पूछता है कि पेंटिंग में ये लड़की कौन है। फादर कहते हैं बहुत समय पहले जब बुराई अच्छाई पर भारी पड़ रही थी तब ये लड़की सेवर बनकर दुनिया को बचाने के लिए आई थी, पर वो अपना मिशन कंप्लीट करने से पहले ही मर गई थी और जिस आदमी ने उसे मारा वो अब भी जिंदा है और उस आइलैंड में कहीं है। अब दुनिया में फिर से बुरी शक्तियों का साया बढ़ने वाला है। फादर कहते हैं लोगों ने काफ़ी समय पहले एक नया सेवर ढूंढ लिया है और उस पे नज़र भी रखे हुए है। वो लड़की फिर से उस आइलैंड पर वापस आएगी। फादर जॉन को उस आइलैंड पर जाकर सेवर की हेल्प करने का कहते हैं ताकि वो दुनिया को बचा सके। अगले सीन में हम हमारी फीमेल लीड को देखते हैं जो कि एक पेंटिंग के बारे में बता रही होती है। वहाँ बहुत सारे रिपोर्टर्स थे, उनमें से एक रिपोर्टर ध्यान होटल के बारे में पूछता है तो हमारी फीमेल लीड जिसका नाम मिन हो होता है वो रिप्लाई देते हुए कहती है कि जितनी भी पेंटिंग्स है वो सारे देहान होटल के रूम्स में लगाई जाएंगी, जिससे देहान होटल के सारे गेस्ट इन पेंटिंग्स को अच्छे से निहार सके। मिन्हो फिर अपने सेक्रेटरी और मिस्टर चांग के साथ डिनर कर रही होती है। तभी वहाँ पर उसकी आंटी आ जाती है। आंटी को आता देख मिस्टर चांग और सेक्रेटरी दोनों ही चले जाते हैं। मिन्हो और उसके आंटी के बीच कंपनी को लेकर बहस होती है, जिससे चिढ़कर उसकी आंटी वहां से चली जाती है। मिन्हो जब घर लौट रही थी तभी उसके कार के आगे अचानक एक कार आके रुक जाती है। मिन्हो का सेक्रेटरी कार से बाहर आता है, तभी आगे की गाड़ी से दो गुंडे बाहर आते हैं और दोनों सेक्रेटरी से बहस करने लग जाते हैं। सिचुएशन संभालने के लिए मिन्हो खुद कार से बाहर आती है और उनसे माफ़ी मांगने लग जाती है, पर वो लोग मिन्हो के सेक्रेटरी को बुली करने लगे थे। मिन्हो गुस्से में एक आदमी का हाथ पकड़कर उसे ज़मीन पर गिरा देती है और दूसरा आदमी उसकी एक वीडियो बना लेता है। अगले दिन वो वीडियो पूरे कोरिया में वायरल हो जाती है, जिसकी वजह से देहांग होटल के शेयर्स पूरी तरह से गिरने लगते हैं। सारे न्यूज़ चैनल पर यही दिखाया जा रहा था कि कैसे देहांग होटल की सीईओ की बेटी लोगों को रास्ते में मार रही है। इसकी वजह से मिहो के पापा उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं। मिहो उन्हें समझा ही रही होती है, तभी मिस्टर चांग कहते हैं मामला शांत होने तक हम मिस हो को जेजू आइलैंड पर भेज देते हैं। मिन्हो अपने सेक्रेटरी के साथ जेजू आइलैंड पर पहुंच जाती है, जहां बहुत सारे रिपोर्टर्स उसका पहले से इंतज़ार कर रहे थे। रिपोर्टर्स को देखकर सेक्रेटरी मिन्हो को पीछे से पार्किंग में जाने की सलाह देता है। मिहो गाड़ी की चाबी लेकर पार्किंग में जा रही होती है कि तभी उसे एक एनर्जी फील होती है, बट मिहो उसे इग्नोर कर कर पार्किंग की तरफ जाती है। पार्किंग में जाते समय उसे एक लेस डीमन दिखाई देता है जो उसे देखते ही मारने के लिए आ जाता है। दूसरे सीन में हम देखते हैं कि वान एक औरत से मिलता है जिनकी बातों से लगता था कि इन्हें मिन्हो का ही इंतज़ार था। तभी हम बहुत पहले वाले जेजू आइलैंड का सीन देखते हैं, जहां हर कोई मरा था एक बच्चे को छोड़ के। कुछ लोग उस बच्चे को एक मॉन्क के पास ले जाते हैं। वहाँ पता चलता है कि एक लीज डेमन ने पूरे गांव को मार दिया था। मॉन्क के पास एक लेडी आती है और कहती है कि क्या आप फिर से वो सब करने वाले हैं। रिप्लाई में मॉन्क कहता है हाँ। लेडी कहती है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, आपने पहले भी ऐसा किया था और कोई नहीं बचा। मोंग कहते हैं कि क्या तुम्हारे पास कोई और रास्ता है? दरअसल मोंग बच्चों को डीमन स्लेयर बनाने की कोशिश कर रहे थे ताकि वो डीमन से फाइट कर सके। मोंग बहुत सारे बच्चों को लेकर एक बंद कमरे में जाते हैं जहां एक डीमन कैद था। मोंग एक खंजर लेकर डीमन के पीठ में से उसका लावा जैसा खून कटोरे में भरते हैं और उसी खंजर से बच्चों के पीठ में होल करके उसमें डीमंस का खून डाल देते हैं। सुबह तक सिर्फ दो बच्चे सरवाइव कर पाते हैं। मोंग उन दोनों से कहता है कि अब से तुम आधे इंसान और आधे डीमंस हो और उनकी डीमन स्लेयर की ट्रेनिंग शुरू कर देता है। फिर वहाँ एक ओल्ड लेडी आती है, उसके साथ एक छोटी बच्ची होती है। वो बच्ची वॉन को ध्यान से देखती है। तभी सीन चेंज होता है और हमें मिन्हो दिखती है जो जेजू के एक स्कूल में अपने दोस्त से मिल रही थी। दोस्त से मिलने के बाद मिन्हो अपने सेक्रेटरी के साथ कार में घर जा रही थी। तभी उसे अपने पापा का कॉल आता है कि अब से उसका सारा काम उसकी आंटी संभालेगी। गुस्से में मिन्हो कहती है कि जब तक वो जेजू पर है तभी तक उसकी आंटी उसका काम संभालेगी और फोन रख देती है। फिर वो एक आदमी को कॉल लगाती है जिसको उसने उन लोगों का पता लगाने का काम दिया था जिन्होंने उसकी वीडियो वायरल की थी। मिन्हो के पूछने पर वो आदमी मिन्हो के फोन पर कुछ फोटो सेंड कर देता है। फोटोज देखकर मिन्हो कार को साइड लगाने को कहती है क्योंकि इस सब के पीछे उसके सेक्रेटरी का हाथ था। मिन्हो बहुत सैड हो जाती है क्योंकि वो अपने सेक्रेटरी को फैमिली की तरह ट्रीट करती थी। गुस्से में आकर वो अपनी कार वहीं छोड़कर के लिए ही घर के रास्ते के लिए निकल जाती है। यहाँ सेक्रेटरी भी दुखी होता है क्योंकि वो उसको धोखा देना नहीं चाहता था। मिन्हो मिस्टर चैंग को कॉल करती है पर नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से कॉल कनेक्ट नहीं हो पाती। तभी वो देखती है कि उसका सेक्रेटरी उसके सामने खड़ा होता है। सेक्रेटरी भारी आवाज में कहता है कि तुम यहाँ से नहीं जा सकती। मिन्हो उसके हाथ और आंखें नोटिस कर लेती है। उतने में ही सेक्रेटरी मिन्हो पर अटैक कर देता है। मिन्हो उसे किक मारकर जंगल तरफ भागने लग जाती है पर वो डीमन उसका गला पकड़ लेता है। तभी वहाँ वांग अपने फुल स्पीड से आता है और उस डीमन का हाथ काट देता है और ये एपिसोड यही खत्म होता है।